हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आपका aspirant times चैनल में। और आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे IBPS ने अपने वेबसाइट में कुछ चेंजेस लाए हैं, अब वो ज़्यादा user friendly हो गया है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि IBPS ने अपने वेबसाइट में क्या क्या चेंजेस किए हैं। ये देखते हैं। जब आप IBPS का साइट खोलेंगे तो आपके सामने एक नया विंडो अब ओपन हुआ दिखेगा, जिसमें आपको अलग अलग रिक्रूटमेंट देखने को मिलेंगी। यानी IBPS, जैसे कि आप जानते हैं कि IBPS जो है वो बहुत अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम कंडक्ट कराती है। बैंक्स का तो कराती है, साथ साथ SBI, RBI, LIC, ESIC, ECGC। तो उससे होता क्या था कि भले ये कंडक्ट IBPS करा रही है, लेकिन अगर आपको SBI का या RBI का, ESIC का अगर फॉर्म भरना है तो आपको ESIC के ऑफिशियल साइट पे, RBI के ऑफिशियल साइट पे जाकर फॉर्म भरना पड़ता था, जिससे कैंडिडेट्स को काफ़ी प्रॉब्लम आती थी, लिंक उन्हें कभी कभी नहीं मिल पाते थे ठीक से आसानी से। तो अब IBPS ने क्या किया है कि जितना भी अब वो एग्ज़ाम कंडक्ट कराते हैं वो सारे एग्ज़ाम का जो डिटेल्स है, नोटिफिकेशन और जो भी लिंक है अप्लाई करने का, वो अब सब इस बॉक्स में डाल दिया करेंगे, जिसके कारण कैंडिडेट जो है वो आसानी से इसको एक्सेस कर पाएंगे और बिना किसी परेशानी के अपना फॉर्म भर पाएंगे, रिजल्ट देख पाएंगे और जो भी नोटिफिकेशंस आएगी या नोटिसेज आएंगी उसको ये आसानी से कैंडिडेट्स यहाँ से देख पाएंगे, जो कि कैंडिडेट्स के लिए अब बहुत ही अब आसान हो जाएगा कि अब वो सिंपली बस IBPS के साइट पे जाएंगे और IBPS जितने भी एग्जाम कंडक्ट कराती है सबका इन्फॉर्मेशन जो है उनके साइट पे ही मिल जाएगा, उनको और किसी साइट पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स के लिए Subscribe करें हमारे चैनल aspirant times को और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। अब आप हमें Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you.